जय माता दी दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका आपके यूट्यूब चैनल gyan sarita रोचक जानकारी में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको sakat chauth vrat ki katha सुनाने जा रहे हैं। इस दिन तिल चतुर्थी का व्रत किया जाता है। यह व्रत करने से घर परिवार में आ रही विपदा दूर होती है। कई दिनों से रुके हुए मांगलिक कार्य भी संपन्न होते हैं और भगवान गणेश हम सभी को असीम सुखों की प्राप्ति कराते हैं। इस दिन गणेश कथा सुनने पढ़ने का विशेष महत्व माना जाता है। व्रत करने वालों को इस दिन ये व्रत जरूर करना चाहिए और संपूर्ण कथा भी सुननी चाहिए। इससे आपके व्रत का आपको संपूर्ण फल भी मिलता है। यह व्रत माह महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है, जिसे संकष्टी गणेश चतुर्थी भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इस दिन कौन सी कथा कहनी चाहिए और सुननी चाहिए। पौराणिक गणेश कथा के अनुसार एक बार देवता कई विपदाओं से घिरे थे, तब वह मदद मांगने के लिए भगवान शिव के पास आए। उस समय शिव के साथ कार्तिकेय और गणेश जी भी बैठे थे। देवताओं की बात सुनकर शिव जी ने कार्तिकेय व गणेश जी से पूछा कि तुम में से कौन देवताओं के कष्टों का निवारण कर सकता है। तब कार्तिकेय और गणेश जी दोनों ने ही स्वयं को इस कार्य के लिए अपने आप को सक्षम बताया। इस पर भगवान शिव ने दोनों की परीक्षा लेते हुए कहा कि तुम दोनों में से जो सबसे पहले पृथ्वी की परिक्रमा करके आएगा वही देवताओं की मदद करने जाएगा। भगवान शिव के मुख से यह वचन सुनते ही कार्तिकेय अपने वाहन मोर पर बैठकर पृथ्वी की परिक्रमा करने के लिए निकल गए। लेकिन गणेश जी सोच में पड़ गए कि वह चूहे के ऊपर चढ़कर सारी पृथ्वी की परिक्रमा करेंगे तो इस कार्य में उन्हें बहुत समय लग जाएगा। तभी उन्हें एक उपाय सूझा। भगवान गणेश अपने स्थान से उठे और अपने माता पिता की सात बार परिक्रमा करके वापस बैठ गए। परिक्रमा करके लौटने पर कार्तिकेय स्वयं को विजेता बताने लगे। तब शिवजी ने श्री गणेश से पृथ्वी की परिक्रमा न करने का कारण पूछा। तब गणेश जी ने कहा, माता पिता के चरणों में ही समस्त लोक हैं। ये सुनकर भगवान शिव ने गणेश जी को देवताओं के संकट दूर करने की आज्ञा दी। इस प्रकार भगवान शिव ने गणेश जी को आशीर्वाद दिया कि चतुर्थी के दिन जो तुम्हारा पूजन करेगा और रात्रि में चंद्रमा को अर्घ्य देगा, उसके तीनों ताप यानी दैहिक ताप, वैदिक ताप और भौतिक ताप दूर होंगे। इस व्रत को करने से व्रतधारी के सभी तरह के दुख दूर होंगे और उसे जीवन के भौतिक सुखों की प्राप्ति होगी। चारों तरफ से मनुष्य की सुख समृद्धि बढ़ेगी। पुत्र पौत्रादि धन ऐश्वर्य की कभी कमी नहीं होगी। शास्त्रों के अनुसार ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान गणेश अपने जीवन के सबसे बड़े संकट से निकलकर बाहर आए थे, इसलिए इसे सकट चौथ व्रत कहा जाता है।
एक बार माँ पार्वती स्नान करने के लिए गई थी तो उन्होंने दरबार पर गणेश जी को खड़ा कर दिया और किसी को अंदर नहीं आने देने के लिए कहा। यहाँ तक कि भगवान गणेश ने अपने पिता शिव को भी अंदर आने से रोक दिया। भगवान शिव क्रोधित हो गए और उन्होंने अपने त्रिशूल से गणेश का सिर धड़ से अलग कर दिया। पुत्र का यह हाल देखकर माँ पार्वती विलाप करने लगी और अपने पुत्र को जीवित करने का हठ करने लगी। जब माँ पार्वती ने भगवान शिव से बहुत अनुरोध किया तो भगवान गणेश को हाथी का सिर लगाकर दूसरा जीवन दिया गया और गणेश भगवान गजानन कहलाने लगे। इस दिन से भगवान गणपति को प्रथम पूज्य के रूप में आराधना की जाने लगी। तभी से यह तिथि गणपति पूजन की तिथि बन गई। इस दिन भगवान गणेश की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं।